भारी बारिस के कारण पेटला उश्यत्र में स्वयाबिन सहीत अन्य फसलों को भारी नुकसान पोचा है जिस वोजे से किसानों को बड़ी नुकसानी उठाना पड़ रही है जेहां पिटलाओ शेतर में इन दुनों भारी बारिस के कारण किसानों को काफी नुकसानी का सामना करना पड़ रहा है आपको बता दे कि पिटलाओ शेतर में किसानों के द्वारा सोयाबिन से हितमने फसले लगाए गई थी किन्तु लगातार हो रही बारिस्त के कारण फसलों को भारे नुकसान पोचा है कई किसानों के खेत पुरी तरह से चोपट हो चुके है किसानों ने हजारो रुपे की लागस से फसले लगाई थी जिस वज़े से किसानों को लगातार और चिंताय बरती जा रही है कितिनी लागत से आपने लगाया था लागत के यहां पर मैंने डेट कुंटल बीज लिया था वह लगाया तो उसके बाद फी दवाई और मजदूरियों अगरा करके आने करें इसमें 15-20 रुप्य खर्चा आ गया था अच्छा तो पुरी तरह से नश्ट होगे जलाना पड़ेगी अछे दाना निकल पुरा जर्मिनेशन होगया एसा अंकूरन आ गया यह वाला पूरा यह सब अंकूरन होगया पूरा एक किलो दाना भी निकला पूरे चापशे विगे में जमिन में से किसी संबनित अधिकारी से आपने बात करता हूँ और आप मेरे को फोटो भेट देना तो मैंने फोटो खेच के पड़ोज साब को भेजा था लेकिन आज उसके बाद 24 गंटे हो गया अभी तक मेरे खेट पर को अधिकारी नहीं आया देखने के लिए अच्छा सोया बिन के लाव और भी फसले खराब हुई है क्या अच्छा सोया बिन के लाव और भी फसले खराब हुए अच्छा कहां पर है आपका खेट बावड़ी पास में अच्छा कितिनी लागत से आपने लगाया था वहाँ पर उसमें शेत्र की तमाम खबरों के लिए बने रहे लगातार सिबिलायू के साथ शंट हकुर पेटलावत